ओम सिरी गनेशाय नमदूस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मकर राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 नवंबर से 19 नवंबर यानि कि इन 15 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल्क के बारे में कि इन 15 दिनों का समय आपकी राशी वालों के लिए किस प्रकार रहने वाला हैं ग्रहनक शत्रों के इसाब से इन 15 दिनों में आपको किनकिन चीजों से फायदा होगा कि इन चीजों से आपको साफधान रहना होगा साथे साथ ग्रहनक सत्रों के साब से इन 15 दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा विजिनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महथ पपूण जानकारी इस वीडियो महँआप को देने वाले हैं चाह दोस्तो आज की इस वीडियो महमँआप पांच नवंबर से 19 नवंबर यानि किन पंदरा दिनों के शंपूण और शटीकराशी फल्के बारे में बताने वाले हैं वीडियो महत पपुन हैं शुरू से लेकर अंतर तक पूरा देखें दोस्तों वीडियो का कि शुरू करें सबसे पर लबस रिक्वेस्ट करते हैं इस वीडियो को एक लाइक बीकरें कमेंट स्पोक्स में जैश शनीदेव अबसे लिखें जिससे भगवान शन में पूर्ण तहां आपके पक्ष में हैं वर्तमान में की गई मेहनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंगे शांती की चाह में किसी धर्मिक इस्थल में भी समय जल्द ही व्यतीत होगा मन मे चल रही किसी दुविदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुवारा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसंता का माहूल रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफलता हंसिल करेंगे अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे अपनी चुपी पिरतिभाओं को समझें और उनको सही दिसा में लगाएं भाईयों के साथ किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर शकारत्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके लिए ए प्रतियासित लाब की इस्तिती बन रही हैं आप अपने आने वाले समय का सद्यूप्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता से अब आपको राहत मिलेगी धर्मिक इस्थान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके लिए यह समय बहुती लाबकारी हैं अपने उद्रसों पर आप ध्यान केंद्रित रखें दोड धूप की अधिकता रहेगी परंतु कारों की सफलता आपकी ठकान को भी दूर कर देगी अनुबबी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बहतर आपको सीखने को भी मिलेगा अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूर आम हैसूस होंगी घर के रख रखाव तता साज सज्जा संबंदित कारों में भी समय व्यतीत होगा साथ ही साथ किसी भी व्यक्ती के साथ बात चीत करते समय आप सावधानी बरतें कोई नकारातमक बात आपसी संबंदों को खराब कर सकती है आलस की वजए से काम को कुछ टा कभी कभी आत्म विश्वास में कमी तथा आलस की वजए से बनते कामों में भी रुकावट आ सकती है अपनी नकारातमक कमियों को दूर करके आप भेतरीन रिजल्ट प्राप कर सकते हैं दोस्तों के साथ ज़्यादा गोमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करें समय का दोस्तों साथ साथ कोई एप्रिय समाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत्पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी भेह हैं कैई बार किसी मुद्दे पर जादा सोच विचार करने की वजए से कोई महत्पपूर्ण उपलब्दी भी आपके हाथ से निकल सकती है थोड़ा सावधान रहें शेयर शट्टा आदी में किसी प्रिकार का आप निवेश ना करें तथा साती सात किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें घर में महवानों के आगमन से कुछ महत्पूर्ण काम भी रुख सकते हैं इ पच्छों में हालस रहेगा खास कर पैसों के मामलों में किसी पर भी आप अधिक भरोसा ना करें कोट केस संबंदित मामलों में चड़चाएं भी हो सकती हैं जिसमें आपको सफलताय भी प्राप्त होंगी कभी-कभी आपकी सक करने की प्रवर्ती आपके लिए परिसानिका क तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तता सौपिंग में समय व्यतीत करने से आपसी संबंदों में और अधिक मधुरत आएगी। के लिए अपने करोध पर नियंतर रखना भी आपके लिए अतियावशक है। परिशानिया उत्पन कर सकता है। दोस्तों बात कर लेते हैं आपके व्यवसाइक केरियर की तो व्यवसाइक दरश्टी कोण से समय पूरता आपके पक्ष में हैं। आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे। नोकरी पेसा लोगों को भी अपना काम कुशलता से पूरा करने पर सीनियर आफिसरों से शकारात्मक परणाम हासिल होंगे। और करमचारियों के साथ संबंद मदूर बना कर रखें। जिस कार्रों को आप सहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुस्किल भरा होगा। इसलिए अपने कार्रे के प्रती पूरी तरह से एकागर्चित रहने की आपको आवशकता है। नोकरी पेशा व्यक्ती अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें। कार्यचितर में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे। तथा अपनी जिम्मेदारियों का भी निर्वाहन आप बखू भी करेंगे। नोकरी पेशा व्यक्ती अतिरिक्त आयप प्राप्त करने के लिए भी किसी प्रिकार का प्रियास ना करें। क्योंकि किसी प्रिकार की मान हाने के भी योग बन रहे हैं। कुछ नए व्यवेसाइक अनुबंद आपको प्राप्त होंगे पेपर वर्क करते समय। बहुती आपको साबधानी बरतने की आवश्चकता है। चरासी भी लापरवाही नुकसान दायक साबित हो सकती है। इस समय कार्रे के गुणवत्ता को और अधिक बहतर करना अति आवश्चक है। प्रॉपर्टी संबंदित कारों में सफलता मिलेगी। तथा वैपार को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ महत्पपून योजनाय बनेंगी और सफल भी होंगी। नौकरी में अपने लक्से को ट्राप्त कर लेने से आपको राहत भी मिलेगी। कार्य चेत्र में धन टापती के लिए किये गए नए अनुबंद विख्षित होंगे। तथा नए योजनाय बनेंगी। रुके हुए सभी कार्य भी आपके निवटेंगे। कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबवी व्यक्तियों की सला अवश्य लेए आपके लिए लाबकारी रहेगा। दोस्तों बात करें आपके स्वास्त की। तो स्वास्त के द्रश्टी कौन से कफ और खांसी की वज़े से गले में और छाती में सूजन महसूस होगी। लापरवाही बिलकुल भी आप ना करें और उचित इलाज लें। साति सात अत्यादिक काम की वज़े से ठकान वे कमजोरी महसूस होगी। समय समय पर आराम भी लेना आपके लिए आवश्चक है। साति सात अपने खान पान बर भी आप विसेश रूप से ध्यान दें। तला हुआ भोजन आप ना करें। परेज करें। सुपाच्य भोजन करें।